Tableau को यूज़ करते हुए किसी भी प्लॉट के अंदर डिफरेंट फैसेट्स या डिफरेंट किस्म के जो ग्रुपिंग है एक प्लॉट के अंदर कैसे की जाती है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अमार तुफैल और मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। तो तुम सीख रहे हो ना, that's great. Let's jump into the screen. यहाँ पे आप देखें कि हमारे पास ये एक एरिया चार्ट है जो हमने पिछली वीडियो के अंदर बनाया था। आपने देखा था कि हमने कैटेगरी और सेल्स को ईयर ऑर्डर और ईयर ऑफ ऑर्डर डेट यानी कि 2014, 15, 16 एंड 17 के ऑर्डर्स की बेस पे हमने सेल्स को यहाँ पे इस तरीके से एरिया चार्ट के अंदर बनाया था और हमने कलर किया था कैटेगरी की बेस पे। लेकिन अगर मैं यहाँ से कैटेगरी की बेस पे कलर ना करना चाहूँ और बल्कि मैं कैटेगरी को यहाँ पे तीन ग्रुप विंडो में लाना चाहूँ, what I can do, I can select this category और यहाँ पे इसको रोज़ के अंदर मैं ड्रैग करूँगा एंड here you go. यहाँ पे furniture, office supply and technology, तीन कैटेगरीज डिफरेंट बेस पे आपके सामने आ चुकी हैं। तो इसका मतलब यह है कि हमारे पास तीन वेरिएबल जो हमने ऐड किए हैं यहाँ पे, एक है year of the date order, या यहाँ पे जो डेट ऑर्डर है वो वाला, sum of the sales, and then हमने कैटेगरी को ऐड किया है। तो ये तीन हमने वेरिएबल्स यहाँ पे ऐड कर दिए। आप इसमें चौथा वेरिएबल भी ऐड कर सकते हैं based on different kind of things, और प्रोडक्ट नेम की बेस पे भी कर सकते हैं, रीजन की बेस पे भी कर सकते हैं, सेगमेंट की बेस पे भी, and you can do a lot of other things. अगर मैं कैटेगरी को यहाँ पे वापस लेके जाऊँ एंड यहाँ पे कलर के ऊपर इसे ड्रैग करूँ, you will see कि इस तरीके से हमारे पास बन गया। अब मैं चाहता हूँ कि रीजन वाइज मैं इसको ग्रुप करूँ, then I can just take this region और यहाँ पे इसको मैं ऐड कर दूंगा। तो आप देखें कि छोटे छोटे विंडोज़ बन गए हैं, सेंट्रल, ईस्ट, साउथ, वेस्ट, और ये हमारे पास चार जो हैं डिफरेंट किस्म की सब ग्रुपिंग हो चुकी है। ठीक है, आप इसके अलावा, इस रीजन के अलावा आप क्या कर सकते हैं, you can also do one other thing. वो क्या है कि आप सब कैटेगरी को यहाँ पे उठा के इस तरीके से रख दें। So this is how you can actually work on different things. मैं चाहता हूँ कैटेगरी यहाँ पे आए और सब कैटेगरी यहाँ पे आए, जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप आपने करना है तो आपके पास डिफरेंट किस्म के बॉक्सेस या फैसेट्स बन जाएंगे। इनको फैसेट्स बोला जाता है, क्यों? क्योंकि ये एक ग्रुप है, उसका डेटा आपके पास है, फिर दूसरा ग्रुप है, उसका डेटा है, फिर तीसरा, फिर चौथा। तो इस तरीके से आप डिफरेंट ग्रुप्स को यहाँ पे लेके आ सकते हैं। It's totally up to you, आपने किस तरीके से कलर स्कीम रखनी है, टूल टिप पे क्या रखना है, लेबल किस तरीके से चेंज करना है, डिटेल्स में आप क्या चाहते हैं। This is how you can actually manipulate your plots according to your needs. Next lecture में अब हम डैशबोर्ड देखने वाले हैं। See you in the next one.